यदि आपको हल्की फुल्की भूख लगी हो तो आप इस तरीके का स्नैक बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही झटपट तैयार हो जाता है। सिर्फ आपको तीन चार चीज़ों की ज़रूरत होती है, उससे ही आपका जो स्नैक है बहुत ही अच्छा खाने में लगेगा और बहुत जल्दी बन जाएगा। चाय के साथ खाने में तो बहुत ही मज़ा आएगा। मैंने यहाँ पर दो कटोरी भर के लाई ले ली है। यदि आपके पास जो लाई हैं हल्के से सॉफ्ट हो तो थोड़ा सा कढ़ाई में डाल के इनको ड्राई रोस्ट कर लें, लेकिन जो मेरे लाई है बहुत ही अच्छे क्रिस्पी हैं, इसलिए मैंने इनको भूना नहीं है। और मैंने थोड़ी सी घर पर चिप्स बनाई थी तो उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। यदि आप बाज़ार की चिप्स को डालना चाहते हैं तो बाज़ार की चिप्स को भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरी घर पर बनी हुई रखी थी तो मैंने उसी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस तरीके से मिक्स करके मैं सारी चिप्स को इसमें डाल दूँगी। चिप्स की क्वांटिटी आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। और दोनों चीज़ों को मैंने इस तरीके से हिलाते हुए मिला लिया है। इसको मैंने साइड में रख दिया है। अब मैं थोड़ी सी दो प्याज ले ली है और एक टमाटर ले लिया है, दो हरी मिर्च ले ली है। इनको बिल्कुल मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके तैयार कर लूँगी। दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कर दें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखो, मैंने इस तरीके से अपनी प्याज को मैं कट कर लूँगी। इसको आप मैं छोटे छोटे टुकड़ों में ही कट करना है। और टमाटर है जो ना, टमाटर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। यदि आपको टमाटर ना पसंद हो तो आप इसमें ना डालें, बिना टमाटर के भी बना सकते हैं। कई लोग प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज भी ना डालें, बिना प्याज के बना सकते हैं। देखो, मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से कट कर लिया है। अब मैं इसमें मिला दूँगी टमाटर और साथ में मिला दूँगी प्याज। दोस्तों, आज का जो मेरा स्नैक है बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है। बच्चों को तो इतना पसंद आएगा कि हमेशा इसी तरीके से बनवाएंगे। और मेरे घर पर थोड़े से बारीक वाले सेव रखे हैं, उसको भी मैं डाल दूँगी। यदि आपके पास इस तरीके के बारीक वाले सेव ना हो तो आप आलू भुजिया को भी डाल सकते हैं। आलू भुजिया से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। देखो, मैंने इतनी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। यदि आप इसमें कोई और कुरकुरा डालना चाहते हैं तो मनपसंद अपने कुरकुरों को भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मसाला मंच कुरकुरा ले लिया है, उसको भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। और कुरकुरा की क्वांटिटी भी आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आपने इस तरीके से स्नैक को बना लिया है तो आप bhelpuri खाना भी भूल जाएंगे।
और इसी तरीके से कुरकुरा का स्नैक बना करके तैयार करेंगे, बहुत टेस्टी लगता है। देखो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्च कट की थी, हरी मिर्च को भी मैं इसमें डाल दूँगी। हरी मिर्च के जगह पर आप इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम तीखा कर लें। देखो मैंने सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है।